सबको नमस्ते। आवाज मिल रही है? नमस्ते सबको नमस्ते। लिया था train detection axle counter track circuit slot क्यों यूज करते हैं उस पर बातें कर ली थी। नाउ आपके पास अगर एब्सोल्यूट ब्लॉक सिस्टम है, अगर आपके पास एब्सोल्यूट ब्लॉक सिस्टम है, ऑटो सेक्शन में ये स्टॉप ये टॉपिक नहीं आता क्योंकि सिग्नल विथ ब्लॉक, ब्लॉक की जहां बात आ गई that is the absolute block system. Absolute block system, absolute block system में क्या है कि आपके पास दो स्टेशन है, एक स्टेशन ये दूसरा स्टेशन, यहां से कोई गाड़ी एलएसएस को क्लियर करके निकलेगा और यहां पे कोई गाड़ी आपके एफएसएस को क्रॉस करके इंटर करेगा। That is the two stations. तो यहां पे हमारे पास दो चीजें और जानने के लिए होती है कि interlocking of LSS and FSS with block. आपका ये ब्लॉक सेक्शन है पूरा अप टू बीओएल तक, ये सिग्नल और ये बीओएल 180 मीटर। तो एक इक्विपमेंट यहां पर है, this is the block instrument. अगर डबल लाइन है तो DLBI और सिंगल लाइन है तो टीएलबीआई, और अगर आपने थोड़ी सी मॉडिफाई कर ली है तो आपके पास रहेगा बीपीएससी विथ यूएफएसबीआई। एक इक्विपमेंट यहां पे होगा। ये एडवांस स्टार्टर क्लियर होगा, यानी इसकी एचआर पिकअप होगी। ऑथोरिटी देने वाला इक्विपमेंट है ये, यानी स्टेशन है, स्टेशन इन एडवांस। तो आपके दोनों साइड में ऐसे ही होते हैं। तो आपका जो ये ब्लॉक इंस्ट्रूमेंट है, क्योंकि कुछ रूल्स हैं जो हम लोग खास करके बहुत डिटेल में आर एस जीरो जीरो थ्री में पढ़ते हैं, जो ऑलमोस्ट हम लोग पढ़ ही रहे हैं, अभी लास्ट चल रही है उस कोर्स की, जो जो उस बैच में है ऑलमोस्ट सबको सारी जानकारियां हो ही गई होंगी लगभग। बट यहाँ पे चूंकि बेसिक है तो इंट्रो, सिर्फ इंट्रो चलती है हर चीज़ की, कि ये जो एडवांस के पास इक्विपमेंट है इसके थ्रू आप इसकी इंटरलॉकिंग कैसे करते हैं, how to interlock your advance starter with block and home signal. तो एडवांस के साथ जो आप इंटरलॉकिंग करते हैं that is picking up the HR circuit, यानी इसको क्या बोलते हैं, एलएसएस क्लियरेंस सर्किट। एचआर तो नहीं, सॉरी डीआर, क्योंकि इसमें एलओ होता नहीं है। Advance starter only two aspect होती है, रेड एंड ग्रीन, क्योंकि यहां पर ड्राइवर को कॉशन का कोई मतलब नहीं है। तो DR circuit and another things, जब यहां से ये गाड़ी निकल के आ जाएगी तो ऐसा नहीं है कि ये सिग्नल रेड हो गया तो ब्लॉक इंस्ट्रूमेंट का नॉर्मलाइज हो जाना है। Something is the terms and conditions कि गाड़ी जब आएगी then must be 180 metre clear, first things 180 metre clear. Second things, direction of train from block section to station section. अगर आपने train को इधर से भेज के ये वाला पे गाड़ी चला देंगे तो train सिग्नल तो डेंजर हो जाएगा, लेकिन ब्लॉक नॉर्मल नहीं होगी, because direction of the movement from station section to the block section. But train के मूवमेंट के डायरेक्शन क्या है, जो आपने अथॉरिटी दी है from block section to station section. So इधर का डायरेक्शन भी होना है। डायरेक्शन प्रूफ करने के लिए हम क्या करते हैं, जो दो ट्रैक बनाते हैं one T one T one या one T one one T two, इसके थ्रू दो रिले पिकअप कराते हैं U Y R one and U I R two.
And this UR and UR2 circuit is used in your ALSR release, ALSR picking up. तो इनसे क्या किया आपने, इनसे आपने क्या किया, इस रूट को रिलीज करवा लिया। After the route release this ALSR picking up is used in your block release circuit, block, block release circuit, block release circuit. What is the block release circuit? जो हमने DLBI के कोर्स में पढ़ा कि जैसे ही आप अपने इस इक्विपमेंट को, इसके दो पोजीशन होते हैं, एक लाइन क्लियर और दूसरा train ऑन लाइन। जैसे इक्विपमेंट को आप लाइन क्लियर से टीयूएल ले जाते हो, your block is mechanically in some equipment and some equipment electrically, normally electrically modified SEG में लॉक्ड। ये लॉक हो जाता है इन टीयूएल पोजीशन, यानी train ऑन लाइन पोजीशन, और तब तक लॉक रहती है जब तक कि आपका train सीक्वेंस पूरा ना कर ले कि हाँ जिस train के लिए हमने लाइन क्लियर दिया था, अथॉरिटी दिया था, परमिशन दिया था train को आने के लिए, वो train अपने मूवमेंट के हिसाब से प्रॉपरली सेक्शन में इंटर कर चुका है। ठीक है, तो इस तरह से दो इंटरलॉकिंग आप यहाँ पे करते हो, जिसको बोलते हैं interlocking of LSS and FSS। Where absolute block working is in use, the LSS signal shall not be capable of being taken off, that means picking up of DR, LSS DR, until line clear has been obtained from the block station in advance. जब तक ये इक्विपमेंट इसको authority, electrical authority, that means picking up of LCR, line clear relay, या बहुत जगह इसका नाम देता है LCPR, picking up of LCR और LCPR जब तक नहीं हो जाता, इसकी एक छोटी सी सर्किट होती है, जो लाइन सर्किट हमने पिछले क्लास में, कल के क्लास में मोल्ड एसजी, ओल्ड टाइप की एसजी के बैकुला मेक वाले का चर्चा किया था। तो वो लाइन सर्किट के थ्रू ही, नीडल सर्किट के थ्रू पीआर पिकअप कराते हैं, then LCPR pickup कराते हैं। और जो डीआर सर्किट हम बनाएँगे, डीआर सर्किट एलएसएस डीआर, यहाँ पे पिकिंग कॉन्टैक्ट ऑफ एलसीआर हम डालेंगे। इसके अलावा और भी कलेक्शन रहेगा, but picking contact of LCR DR. So the last stop signal shall not be capable of being taken off until the line clear has been obtained from the block station in advance. एक चीज तो ये हो गई। Second seal, it shall not be possible to close the line and grant or receive line clear unless the on aspect of the relevant first stop signal is proved. Next things कि गाड़ी आपने यहाँ रिसीव कर लिया तो इक्विपमेंट को नॉर्मलाइज करना है, ट्यूएल से नॉर्मल करना है, तभी तो नेक्स्ट लाइन क्लियर आप दे पाएँगे। तो इक्विपमेंट नॉर्मलाइज करने के लिए ब्लॉक रिलीज सर्किट बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, डीसीआर पिकअप कराना पड़ेगा। What is the DCR? Door coil relay. जो डोर कॉइल को रिलीज करेगा उसकी रिले को आपको पिकअप कराना है। Then यहाँ पे हम लेते हैं प्रूविंग ऑफ आरईसीआर।
किसका आरईसीआर? जो होम सिग्नल है S1, यानी FSS normally S1 S2 होती है कि गाड़ी तो आया ठीक है, बट जो गाड़ी आने के बाद हमारा सिग्नल है एफएसएस वो पुट बैक टू ऑन है या नहीं है, that must be prove in your DCR circuit, door lock coil release circuit. तभी आप इक्विपमेंट को नॉर्मलाइज कर पाएंगे and as well as line clear पिछले स्टेशन को दे पाएंगे। ठीक है, this is two main interlocking method of LSS और FSS with signal. Next things, replacement of stop signal on passing.